आज के विनर जो सब्सक्राइबर हैं, उनका नाम क्या है, उनका comment क्या आया था, सब देखने को मिल जाएगा। जैसे आप सबको मालूम है थर्टी डेज़ चैलेंज चल रहा है। थर्टी डेज़ चैलेंज में क्या है अभी आपको आगे जानने को मिल जाएगा।
Hello YouTube family, good evening. कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। शाम का समय है और शाम की चाय पी रही हूँ। आज मैंने कुछ भी नाश्ते में नहीं बनाया था, बाहर से नाश्ता आ गया था तो इसीलिए मैंने कुछ नहीं बनाया, खाली चाय पी रहे थे। और शाम को जो है सब लोग सो के उठे थे तो सारा बेड मेसी था, तो मैंने कहा कि पहले इसको समेट लेती हूँ। मैंने चाय तो पी ली थी, चाय पीने के बाद ही मैं सारा जो है बेड क्लीन करती हूँ। आप सभी को मालूम है, क्योंकि तब तक के सब अच्छी तरह से उठ जाते हैं, फ्रेश हो जाते हैं, तो माइंड सही तरह से काम करता है। और मेरी मॉर्निंग में भी यही रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है कि मॉर्निंग में सबसे पहले मैं चाय ही बनाती हूँ। Husband के लिए मैं चाय नहीं पीती हूँ, आजकल तो मैं गर्म पानी पी रही हूँ, तबीयत की वजह से और थोड़ा गले की वजह से पीती हूँ। बहुत ज़्यादा खराश होने लगती है तो बहुत डर लगने लगता है कि कहीं मुझे अटैक ना पड़ जाए अस्थमा का, तो इसीलिए जो है मैं जो है गर्म पानी पी लेती हूँ। तो ब्लैंकेट को मैंने फ़ोल्ड करके दूसरे वाले रूम में रख दिया। काफ़ी धूप हो रही है, मेरे ख्याल से साढ़े चार या पाँच बज रहा होगा, एग्जैक्ट टाइम नहीं पता क्योंकि आजकल मैं वॉच देखना ही भूल जाती हूँ क्या टाइम हो रहा है। तो मैंने कहा कि चलो जो है बेड सेट कर देती हूँ। तो बेड तो मैंने सेट कर दिया है, क्लीन कर दिया है, नीट एंड क्लीन। और आप देख सकते हो कि मुझे पिलो सही नहीं लग रही थी तो मैंने वो भी सही कर दी। फिर जो है बहुत सारा जो था सबने चिप्स और ये सब चीज़ें खाई थी, तो और मेरी पफ की टैबलेट्स का सब रैपर पर पड़ा था, तो मैंने कहा कि अभी कुबरिया नहीं हुई है, तो मैंने सोचा कि एक बार पूरी तरह से सही कर देती हूँ रूम को, नहीं तो कोई आ जाए। आजकल गेस्ट बहुत आ रहे हैं Husband को देखने के लिए, कभी-कभी तो इतने सारे फ्रेंड्स आ जाते हैं कि मुझे व्लॉग बनाने का या आप सबसे बात करने का भी टाइम नहीं मिल पाता है। फिर भी मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि आपको मेरे डेली व्लॉग्स मिल सकें, डेली रूटीन जो मैं करती हूँ वो सब शेयर करती हूँ आप सबके साथ। मैट मैंने बिछा दी है, तो मैंने कहा था ना कोई ना कोई आ जाता है, तो ये देखिए दीदी आ गई थी और सबसे बड़ी वाली दीदी है मेरी, तो ये लेके आई थी बिस्किट, तो वही हमने कहा कि टेस्ट करते हैं। तो मैं आपको पूरा शूट नहीं दिखा पाई क्योंकि आप समझ सकते हो दीदी बिल्कुल भी पसंद नहीं करती कैमरे में आना, इतनी सी पिक ले ली थी तो वही बहुत है। तो यहाँ पर मैं बना रही थी Dinner, और Dinner में आज मैं Husband की पसंद का ही Dinner बना रही थी क्योंकि उनको जो है नॉनवेज बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैंने इसकी रेसिपी शेयर नहीं की है, राजस्थानी चिकन बना रही थी।
तो जिस दिन मैं प्रॉपर तरह से फ्री होकर बनाऊंगी तो उस दिन रेसिपी ज़रूर शेयर कर दूंगी, मगर आपको उससे पहले कमेंट सेक्शन में कमेंट करना पड़ेगा। यहाँ पर हमारा डिनर हो गया था तैयार। ये देखिए चिकन करी राजस्थानी स्टाइल में, इसकी आप शक्ल देख सकते हो कैसी लग रही है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और सब लोग फिर बैठ गए थे हम लोग डिनर करने, तो तेजस कोल्ड ड्रिंक पी रहे थे, वही दिखा रहे थे। और ये देखिए, तो भाई जो लोग नॉनवेज नहीं खाते हैं वो अवॉइड करिएगा। और साथ में मैंने बिरयानी भी बनाई थी चिकन की, इसकी भी रेसिपी किसी दिन ज़रूर शेयर करूँगी। और फिर उसके बाद मैं आ गई थी डिनर के सारे बर्तन वॉश करने, क्योंकि नॉनवेज बना था तो नॉनवेज के बर्तन मैं तुरंत ही क्लीन कर लेती हूँ, स्लेब को क्लीन कर लेती हूँ, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है नॉनवेज। बहुत रेयर होता है कि मैं खाती हूँ, बहुत कम, मगर Husband की वजह से मैंने बनाया था क्योंकि उनको पसंद है, बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसलिए मैंने सारा क्लीन कर दिया था। कभी अचानक रात के साढ़े ग्यारह बजे कोई गेस्ट आ गया था हमारे यहाँ और मुझे बाहर से जो है डिनर ऑर्डर करना पड़ा था। आप समझ गए होंगे कि कौन आया था, भाभी और दीदी लोग आई थी। तो मैंने बाहर से खाना ऑर्डर किया। मैंने नॉनवेज ऑफ़र भी किया था तो उन्होंने मना कर दिया था कि नॉनवेज मैं नहीं खाऊंगी, मेरा बिल्कुल भी मन नहीं है। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, मैंने बाहर से डोसा और पनीर टिक्का मंगवाया था, तो वो मैंने दिया डिनर में। तो इन लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आया। ये पनीर टिक्का मैंने नहीं बनाया है, बाहर से आया है। तो बस ऐसे ही हुआ, मतलब मैं बता रही हूँ ना, आजकल हमारे यहाँ गेस्ट बहुत आ रहे हैं, तो मैंने सोचा कि डिनर में यही हो जाएगा, ज़्यादा बेस्ट रहेगा। ऑनलाइन सही रहता है, फटाफट आ भी जाता है, चाहे जितनी भी देर हो।
हेलो, कैसे हैं आप सब? मेरी हालत देख के आप समझ गए होंगे कि मैं तो ठीक नहीं हूँ। और मैं इस समय बैठी थी चाय पीने। अभी अभी सब लोग गए हैं, गेस्ट बहुत आए थे कल रात को। ग्यारह बजे भाभी आई थी, दीदी आई थी, सब लोग रुके हुए थे, इनको देखने आए थे। तो काफ़ी रात हो गई थी, तो मैंने कहा कि रुक जाइए, तो सब लोग यहीं रुके थे और बस अभी अभी गए हैं। और इस समय बज रहे हैं शाम के साढ़े पाँच, साढ़े पाँच बजे वो पाँच बजे निकले हैं। और मैंने सोचा कि अब आप सबसे बातें कर लेते हैं, क्योंकि कल मेरा व्लॉग कंप्लीट नहीं हो पाया था। और कल दीदी भी आई थी तो ये बिस्किट लेके आई थी। ये बिस्किट वाकई में बहुत टेस्टी है, यमी है और आपको देखने को मिल जाएगा। व्लॉग में आपने देख ही लिया होगा। यार बहुत टेस्टी है। इसको चाय के साथ खाओ या प्लेन खाओ, बहुत टेस्टी लग रहे हैं।
बिस्किट कह लीजिए, कुकीज़ कह लीजिए, उसी स्टाइल में है। और मेरे चेहरे और मेरे हेयर स्टाइल पे इस समय बिल्कुल मत जाइएगा, इसको अवॉइड कीजिएगा, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक चुकी हूँ, बहुत ज़्यादा। कल से सिर्फ मैं काम ही काम काम ही काम कर रही हूँ, आप सब के साथ मैं शेयर भी कर रही हूँ, तो मेरे चेहरे पे मत जाइएगा इस समय। मैंने आप सबसे कहा था कि थर्टी डेज़ चैलेंज हम लोग गेम खेल रहे हैं, तो जो इनके भी कमेंट आएंगे वन वीक तक लगातार, उनका कमेंट जो है मैं ऊपर लगा दूंगी, नाम आपको पता चल जाएगा, मेंशन हो जाएगा। तो इस बार का कौन है अभी आपको पता चल जाएगा। तो विनर सब्सक्राइबर कौन है मैं बता देती हूँ, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, विशाल शुक्ला जी, thank you. आपने बहुत अच्छे अच्छे कमेंट किए और मुझे बहुत अच्छा लगा, तो thank you, दिल से thank you. तो अगर आप भी पार्टिसिपेट करना चाहते हो थर्टी डेज़ चैलेंज में, तो आपको बस इतना से करना है, वन वीक तक के आपको लगातार कमेंट करना है, जिसका सबसे अच्छा कमेंट होगा वन वीक तक लगातार आएगा, तो मैं उसका, उस सब्सक्राइबर का जो कमेंट है मैं ऊपर लगा दूंगी, आप कमेंट पढ़ सकते हो और नेम भी मेंशन हो जाएगा। तो अगर आप तैयार हो तो आप पार्टिसिपेट कर सकते। तो फ्रेंड्स, आज के व्लॉग का एंड मैं यहीं करती हूँ, फिर आपसे मिलूँगी नेक्स्ट डे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।